कभी हम बहुत निराश होते हैं तो कभी आशानवित होते हैं इन दो बिलकुल विपरीत अनुभूतियों पर हमारे पूर्व प्रधान मंतरी स्वरगिय शुरी अचल बिहारी वाजपई जी ने एक बड़ी ही सुन्दर सरल कविता लिखी थी जिसका शीर्शक है दो अनुभूतियां आज वही कभीता मैं आपको सुनाने जा रही हूँ जब कभी उदास है तो उसका मन लिखने को नहीं करता फिर भी वो लिखता है वो कहता है गीत नहीं गाता हूँ बे नकाब चहरे है दाग बड़े गहरे है तूटता तिलिस्म आज सच से भैखाता हूँ गीत नहीं गाता हूँ अकेले पन के दर्द को कवी कुछ इस तरीके से व्यक्ते करता है लगी कुछ ऐसी नजर लगी कुछ ऐसी नजर बिखरा शीशे सा शहर अपनों के मेले में मीत नहीं पाता हूँ गीत नहीं गाता हूँ जब कोई अपना विश्वासगान करता है तो उस व्यथा को कवी कुछ इस तरीके से कहता है पीट में छुरी सा चांद राहू गया रेखा फांद मुक्ति के क्षणों में बार बार बंद जाता हूँ गीत नहीं गाता हूँ लेकिन जब परिस्थिती बदलती है तो मनह स्थिती बदलती है बल्कि ऐसा कहना चाहिए कि अगर हम मनह स्थिती को संभालने तो परिस्थिती को संभालना आसान हो जाता है तो जब कभी का मनप्रसन है तो वो कहता है गीत नया गाता हूँ तूटे हुए तारों से फूटे वासंती स्वर पत्थर की छाती में उगाया नव अंकुर जरे सब पीले पात कोयल की कुहुक रात प्राची में अरुणिमा की रेख देख पाता हूँ गीत नया गाता हूँ जब किसी के सपने तूट जाते हैं तो उसकी पीड़ा दुनिया नहीं समझती है इसलिए रोना व्यर्थ है मुस्कुराते रहिए प्रयास करिए और अपने सपनों को साकार करिए कवीज के बारे में कहते हैं तूटे हुए सपने की सुने कौन सिसकी अंतर को चीर व्यथा पलकों पर ठिटकी हार नहीं मानूंगा रार नहीं ठानूंगा काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूं गीत नया गाता हूं गीत नया गाता हूं